हमारे देश के आधी population 25 साल से कम age के हैं और 60% से ज़ाधा population under 35 year के हैं हमारे देश का power है हमारा youth पर हमारे देश की सबसे ज़ादा निरास करने वाली ये बात है हमारे देश के youth unemployment के मामले में बहुत आगे हैं अगर आप दूसरे देश से इंडिया को compare करें लाइक USA, चाइना, जपान तो आप यहां देख सकते हैं बिरोजगारी किस हद तक हमारे देश में बढ़ा हुआ है और इसका सबसे बड़ा कारण है स्टूडेंट का स्किल्स हमारे देश के यूथ में उतना स्किल्स होता ही नहीं जिस बेसिस पे उनको अच्छा जॉब मिल सके आज के स्टूडेंट या तो वो सोसल मीडिया के दुनिया में खो गये हैं या उनको सही से गाइडलेंज करने वाला नहीं है मार्केट में जिस स्किल्स का बहुत डिमांड होता है उस स्किल्स की कमी के कारण आज लोगों को एक अच्छा जॉब नहीं मिल पाता है इन सबका सबसे अच्छा सलूशन है दू रिसर्च एंड डेवलप यूर स्किल्स तेन थे टोल एडुकेशन कम्प्लीट करने के बाद आप जिस फील्ड में जाना चाते हो उसका अच्छे सी रिसर्च करना चाहिए उसके बाद उस फील्ड में जाने के लिए कौन-कौन से स्किल्स सीखने होते हैं उसको उपार आपको फूकस करना चाहिए गौर्मेंट भी ऐसे बहुत सार प्रोग्राम चला रहे हैं जो आपके अंदर के स्किल्स को डवलप करने का काम कर रहे हैं पर स्टुडेंट को इसके बारे में पता ही नहीं होता है आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसे तीन कौर्स के बारें बताऊंगा जहां से आप एक अच्छा जौब पासकते हैं और अपने केरेल को अच्छे तरीके से बना सकते हैं कौर्स करने के बाद आपको उस कौर्स का फ्री का सर्टिफिकेट भी मिलेगा उस certificate को आप अपने job के resume में ये LinkedIn में add कर सकते हैं जिससे आपका job मिलने का chance और भी बढ़ जाता है और सबसे अच्छी बात आप इनके course अपने mobile से भी कर सकते हैं तो friends इस video को लाख तक जरूर देखें और अगर आपने इस channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो जरूर कर लें यहां को online make money से related और skill development से related information मिलते हैं मैं आपको यह तीन course बताऊंगा यह तीनो course skill India की तरफ से offer किया गया है यह program ministry of skill development and entrepreneur की तरफ से चलाय जा रहा है यह program हाल में ही शुरू किया गया था इंडियन student के skill को develop करने के लिए तो friends शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको यह उपर की side में skills course पे क्लिक करना है फिर उसके बाद आपको यह free के option पे क्लिक करना है आपको यह जिस field में आपको course करना है आपको बहुत सारे course यह free में जाएंगे यहां हर field से related course free में लोगों को provide कराय जा रहा है एक बात मैं आपको और clear कर दूँ यह government का website है आप इसके link को देख सकते हैं जिस website में .go भी लगा हो वह government के website होता है course को complete करने के लिए सबसे पहले आपको course में register करना परेगा course में register करने के लिए आपको अधार card का नंबर आपसे पूछा जाएगा और जिस नंबर से आपका अधार card register है वह mobile नंबर भी आपके पास होना चाहिए Skills India में कोई फर्जी काम नहीं होता है यहां पे सारे के सारे course 100% genuine है मैं आपको सारा process यहां आपको step by step संजाने वाला हूँ सबसे पहले आपको Skills India के website को open करना है जिसके link आपको description box में जाएगा उसके बाद आप जो course complete करना चाहते हैं उस course को आपको select करना है उसके बाद आपको उपर की side में एक register का button मिलेगा उसको उपर आपको click करना है यहां आपका जो first option है Learn and Unparticipate उस option पे आपको click करना है उसके बाद आपको जो number है उस number को यहां add करना है आपको mobile में एक OTP आजागा उस OTP को यहां add कर देना है आपको यहां कोई 4 word का यहां password को create कर लेना है password create करते ही आपको यहां अधार card add करना का option आएगा आपका जो अधार card का number है उस number को यहां add कर लेना है अधार card add करते ही आपको mobile पे फिर से एक OTP आएगा उस OTP को फिर से यहां add कर लेना है लास्ट में आपका यह registration का process complete हो जाएगा अब बात करते हैं वो तीन course जिससे आपने थमनेल में देखा है मेरा यह पहला course है Cyber Security आज के date में इंटरनेट का जितना demand होता जा रहा है वैसे ही Cyber Security का बहुत ही demand बढ़ता जा रहा है यह nocru.com का website है आप nocru.com में यहां देख सकते हैं Cyber Security से related इतने सारे job पूरे इंडिया में provide कर आया जा रहे है आप जिस state से belong करते हैं उस state में भी आपको Cyber Security का job मिल जाएगा मैं आपको एक और website देखाता हूँ यह LinkedIn का website है अगर मैं LinkedIn में Cyber Security लिक कर सार्च करूँ तो आप यहां देख सकते हैं आज के date में Cyber Security का कितना demand है अगर Cyber Security के salary के बात करें तो यहां पर यहां देख सकते हैं Cyber Security का इंडिया में salary 6 lakh से लेके 8 lakh के बीच average होता है कोर्स को complete करने के लिए simple आपको अपना यह mobile number add करना है उसके बाद आपको यह enroll के button पे किलिक करना है यह course totally free है इसे आप अपने computer में या अपने mobile में दोनों में सीख सकते हैं आप यह भी देख सकते हैं इस course को अभी तक 26,000 से भी ज़्यादा student ने complete किया है यह course पूरे 10 hour का है और इस course को complete करने के बाद आपको cyber security का यह free का certificate मिल जाएगा तो चलते हैं अपने next course की तरफ मेरा है next course है financial management skills इस course में भी पूरे 6000 से भी ज़्यादा student है complete किया है और इस course का length लगवक 2 घंटे का है और यह course भी totally free है इस course को complete करने के बाद आप financial management related जितने company होते हैं उन सारे company में apply कर सकते हैं यह course pure Hindi में है यह course को आप असानी से समझ सकते हैं और यह course भी complete करने के बाद आपको free में certificate मिल जाएगा अगर आप यह topic पे click करें तो आप यह देख सकते हैं इसमें आपको financial management related और cash flow management related information दिये जाते हैं तो friends चलते हैं अपने तीसरे course की तरफ मेरा तीसरा course है introduction to English skills यह ऐसा course है जिसे हर fields related student को यह course करना चाहिए इस course को अभी तक 7000 से भी ज़्यादा student ने complete किया है और यह course पूरे 20 आवर का है यह course भी totally free है इस course को अगर topic की बात करें तो इसमें आप pronoun, action word, introduction of position, kind of sentence, writing simple, reading, speaking, listening यह सब आपको यह सिखाया जाता है और किसी भी fields related company में job करने के लिए यह सब skills आपको आना बहुत जरूरी है आप यह एक साथ बहुत सारे course को join कर सकते हैं अगर आप student हो और आप जानना चाहते हैं future में कौन से skills सबसे ज़्यादा demand में होने वाले हैं तो इस video को जरूर देखें यह सारे ऐसे skills हैं जो आने वाल और skill development के video में तब तक के लिए take care and best of luck